उसको विश्वास है कि अभी वो कमज़ोर नहीं है, अपितु उसके अंदर जीवन को जीने के लिए उत्साह, प्रेरणा व ऊर्जा कूट कूट कर भरी है। एक मनुष्य तभी स्वयं का अंत मान लेता है जब वह अपने अंदर की ऊर्जा को क्षीण व उत्साह को कम कर देता है। प्रेरणा जीवन को ईंधन देने का कार्य करती है। जब यही ना रहे तो मनुष्य का जीवन कैसा? परंतु ये तीनों प्रचुर मात्रा में उसके पास हैं तो कैसे वह स्वयं का अंत मान ले? इसलिए उसका विश्वास है कि वो अभी अंत की ओर जाने वाला नहीं है। दूसरा प्रश्न है, फूलों को अंत तक विकसित करने के लिए कवि कौन-कौन सा प्रयास करता है? आंसर है, फूलों को विकसित करने के लिए कवि उन कोमल कलियों को जो इस संसार से अनभिज्ञ हैं और सुप्त अवस्था में पड़ी हुई हैं, अपने कोमल स्पर्श से जागृत करने का प्रयास करता है ताकि वो निद्रा अवस्था से जागकर एक मनोहारी सुबह के दर्शन कर सके। अर्थात उस युवा पीढ़ी को निद्रा से जगाने का प्रयास करता है जो अपने जीवन के प्रति सचेत ना रहकर अपना मूल्यवान समय व्यर्थ कर रही है, और वो ये सब अपनी कविता के माध्यम से करना चाहता है। तीसरा प्रश्न है, कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए क्या करना चाहता है? आंसर है, पुष्पों की तंद्रा व आलस को हटाने के लिए कवि अपने स्पर्श से उन्हें जगाने का प्रयास करता है। जिस तरह वसंत आने पर उसके मधुर स्पर्श से फूल और कलियां खिल जाती हैं, उसी तरह कवि भी प्रयत्नशील है। प्रश्न है, बसंत को ऋतुराज क्यों कहा जाता है? आपस में चर्चा कीजिए। हमारे देश में छह ऋतुएं होती हैं, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, हेमंत ऋतु, शिशिर ऋतु और बसंत ऋतु। इसमें बसंत को ऋतुराज कहा जाता है क्योंकि इस ऋतु में ना अधिक सर्दी होती है ना अधिक गर्मी। अंग्रेजी महीनों के अनुसार ये मार्च अप्रैल में होती है। इसमें बसंत पंचमी और नानक त्योहार आता है। पीली सरसों खिलती है, पेड़ों पर नए पत्ते नई कोपल आती हैं, आम के बौर भी लगते हैं और ये सभी स्वास्थ्यवर्धक भी होते हैं, इसलिए इसे ऋतुराज कहा जाता है। प्रश्न है, बसंत ऋतु में आने वाले त्योहारों के विषय में जानकारी एकत्रित कीजिए और किसी एक त्योहार पर निबंध लिखिए। बसंत ऋतु कुल दो महीने से अधिक रहती है और यह आधे फाल्गुन से शुरू होकर चैत्र वैशाख के कुछ दिनों तक रहती है। इसमें मैंने आपको ये निबंध जो है यहाँ दिखाया है, आप देख करके इसे नोट डाउन कर सकते हो।